आज की सुर्खियों पर दमन के जेटी रोड पर एक लगजरी कार की रूफ टॉप पर बैठेक यात्री का स्टन्ट वीडियो वाइरल हुआ सिसी टीवी कैमरे की पुटेज की आधार पर ट्रैफिक नियम का उलंगन करने वाले की तलाश जारी नाना पोंडा के ओजरडा में एक व्यक्ति की हत्या के मामले में गाउं के पांच आरोपियों की गिरफतारी आम की ट्यानी कातने को लेकर दो भाईों की बीच हुए जगडे में पिता पुत्र और तिन सक्ष ने मिलकर हत्या की पिता ने बेटे से अपने भाई की हत्या करने को कहा युवक ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर अपने चाचा की पत्थर मार कर हत्या कर दी सिल्वासा नरोली रोड पर ट्रक चालक की टकर से एक यूवक्ती मौत हो गई कमपनी से सिक्योरिटी गाड की ड्यूटी करने के बाद कमरे पर जाते समय दुरगट ना गटी केंद्र साशित प्रदेश नानी दमन में जेटी पोर्ट, जमपोर बीच और देवक बीच सहिद शेत्र परटकों के लिए आकरशन का केंद्र बन रहे हैं गुजरात समेत कई राज्यों से बड़ी संख्या में लोग दमन के विबन इलाकों में गुमना पसंद करते हैं हाले में एक यात्री ने लगजरी कार की चट पर बैट कर अपनी और अन्य यात्रियों की जान खत्रे में डाल दी चर्चा रही की घटना से वाकिफ एक नागरिक ने दमन इलाके में ट्रैफिक नियमों का सकती से पालन कराने और ऐसे स्टन्ट करने वाले रागिरों को ट्रैफिक नियमों का पार्ट पढ़ाने के लिए वीडियो बनाया था वही कार की नमबर प्रेट को दुन्दला कर दिया गया है और वीडियो सोशल मीडिया पर वाइरल हो गया है इसमें देखा जा रहा है कि युबक सोशल मीडिया पर ट्रैफिक नियमों की धचिया उड़ा रहा है और वीडियो बना रहा है जब दमन पुलिस को घटना की जानकारी मिली तो उन्होंने दमन बंदरगाहा और आसपास के सरकारी और नीजी सिसी टीवी कैमेरों की फुटेज निकलवाई वहीं उस कार चालक की भी तलाश जा रही है जिसने दमन इलाके में कार मोरती समय एक अन्य युवक को कार की छट पर बिठा कर याता यातनियमों का लंगन किया था कुछ दिन पहले नाना पॉंडा पुलिस को कपराडा तालुका के जोगविल गाउं के पास से संदिक्द हालत में एक अधेड का शव मिला था पुलिस ने शव को कपजे में ले लिया और जांच की तो पता चला कि वह शव ओजर्डा निवासी रामा भाई वागात का था पुलिस ने जाश की तो पता चला कि उनकी हत्या कर दी गई बेटे से पुझताच के बाद पता चला कि कुछ समय पहले उनके चाचा तुलजी वागात और उनके बेटे चेतन ने पास में ही रहने वागात का आम की गिरी हुई शाखा काटने को लेकर जबरा किया था पुलिस ने हत्या होने पर आश्चरे व्यक्त करते हुए तुरंत पिता पुत्र को गिरफतार कर लिया और पिता पुत्र समेत तीन अन्य लोगों से पुझताच के गई पांच जनवरी दोहजार चौबिस को वलसार जिले के कपरणा तालुका के उजरणा गाओं के निवासी रामा भाई सुबह सुबह लकडी काटने के लिए नाना पॉंडा गये थे जबकि तुलजी वागात के बेटी चेतन वागात और उनके तिन अन्य दोस्त के यूर काकड रोहित वागलिया और मनोज वडवी ने नाना पॉंडा बाइक पर ले जाने के बाद राम भाई को जोग्विल गाओं के पास एक खड़े के पास जमीन पर फैक दिया के यूर रोहित और मनोज के पकड़े जाने के बाद यह बाद सामने आई है कि राम भाई की हत्या चेतन ने सिर और सेने पर पत्थर मार कर की थी और शव को खड़े में फेक दिया था जमीन को लेकर समय समय पर विवाद होता रहता था और यह पता चला कि रामा भाई को उनके पिता ने मार डाला था जिसने एक बार फिर उसके और उसके दोस्तों के मीच जगड़ा किया था और उनसे रामा भाई को मारने के लिए कहा गया था वलसाट जिले की नानापंडा पोलीस ने संदिक दिशव के गुत्ति सुल जाते हुए सभी आरोपियों को गिरफतार कर सलाखों के पीछे डाल दिया है और कानूनी कारवाई की है वहीं आम की टहनी काटने को लेकर बनी इस घटना और हत्या कांड से पूरे तालुके में चर्चा का विशय बन गया है लास्ने प्रात्मिर के जोता लास्नी जे माथानों भाग छे चातिनों भाग छेना पर इजाना नीश्यान अता जे बोडी शे एनों तातकलिक पोस्मोटम कराव मा अभी होतु आने पोस्मोटम पहला बोडी आज बजुना गाम्मा पूछ परच करता जे ओजर फडिया ना जे रामभाई जे रामभाई भागात एम नी या बोडी हती हैम ना परिवान आ से बॉडी आडेटिक करी हती पोस्मोटम नो जे रिपोर्ट अमने मड़े हो बैद यस बाद एमां पोस्मोटम रिपोर्ट मा मनर जयना रामभाई नीव मृत्तियों ब्रेन हेम्रेज ना प्राइमरी कोज प्रेथम न मढ़ी वतुँ शाथे साथे चठी तारिक है जे पंचना मुझे करवा मावी वतुँ तेनी अंदर पन जे चपल मढ़े आता मरन जना न ये रस्तानी सामिनी साइड थी मढ़े आता मरण जनार नी जा लास मड़ी है ती तेना थी पंदर पुट दूर एक पत्थर जैनी उपपर मानाव रुधीर ना पन अउसेस अमने मड़े आता एफिसल द्वारा आ चेक कराईन अमें कन्फोर्मेशन पन करियो तू के अउसेसो मानाव रुधीर ना चा एले टोटली जे बनाव अतो एस संका उपजावे वहतो अने पोस्पर्टम नो जे प्राइमरी कॉज़ोप डैज जे रिपोट आवे एना थी अमारी संका प्रबल बनी अती के जे बनाव से ए मडर नो से रामबई वागात नू मुरुत्यू निपजावीन यमनू मडर करिने खून करिने कोई यमनी लास नहीं फैकिती देली से आ अनुसंदाने गाम्मा खांगरीते अमारा जे रिसोर्सीस अमारे इन्फोर्म बापते तपस कराऊता अमारी क्राइमनानी टीम, अमारी एसोजीनी टीम अन्य नानापोंडा पॉलिस्टेशनी टीम तमाम टीमों कामे लागेली हैती अने ए अनुसंदाने गाम्मा रामबई वागात साथे होता एमना परिवार साथे कोई ना अन बनाओ, कोई पहलानों कोई बनाओ, ए बापदे तपास करेतीने दिशामा तपास करता, पोलिस ने तारिक नौमी ए गईकाले एक मोटी सफरता मड़ी छे, ए आखे आखवा जे ब मनोच छे, तूर्जी बई और चेतन ए बनने एकच फडिया मा रामबई वागात साथे लोको रही छे, अने अवार नावार जमिन नी बबत मा अने मकान नी आजुबाजु मा जे आमाना जाड ने बदी बदी बबत में अमनी पहला पन बनाओ बनेला छे, मारा मारी ना अने बोला चाली ना, अने आ बदा बनाओ थी कंटाडी जेने तूर्जी बई ये पोताना दिकराने चेतन ने रामबई वागात ने मारी नाखो माटे वात करे लिया थी, अने चेतन ने पोताना मित्रो, मनोच, केउर अना रोहित एनो सपोर्ट लिदो हतो, अने वैली सवारे, पांसमी तारिके वैली सवारे, ज्यारे रामबई लाकडा काप माटे जंगल माँ जता हाता, त्यारे सवारे 45-45 नी आसपास, एमने जंगल माँ जती योगते नाना कोंडा जवाव माटे लिप्ट आपपाना बाने, आ चारे जणा उतना एक्टिव आपर बैसरीन लई गया खुब मोटी सपड़ता, नानापोंडा पोलिस ने आ मड़नों गुनों डिटेक कराव माँ मड़ी से, तमां 5-5 आरोपियों पोलिस ना कस्तड़ी माँ से, और आगामी समय मा एमना रिमांड लेने, आगाना तमां पुराओ कपजे करवानी कारे बाई चालू माँ से, हाल ज सिल्वासा नरोली रोड पर ट्रक चालक की टकर से, एक युवक की मार दी, जिससे हाथसा हो गया, बिहार के मूल निवासी अरविंद भाई सिल्वासा के अताल में, अमी पॉलिमर कंपनी में सुरक्षा गाड की रूप में काम करते हैं, कल जब वह कंपनी से अपने कमरे पर लोट रहे थे, कभी नरोली रोड पर एक ट्रक चालक ने अरविंद भाई को टक कर मार दी, जिससे दुरघटना हो गई, उन्हें 108 एम्बूलेंस के जरी सिविल अस्पिताल पहुचाया गया, जहां पाया गया कि अरविंद भाई की मौत हो चुकी है, घटना की जानकारी प अंदरा साल से भी ज्यादा उक्काम कर रही है, और जो बंदे का एक्सिडेंट हुआ है, वो इससे में पूरोडी गार्ड है, जैसे अपने को पता चला कि नहीं इसका एक्सिडेंट हुआ है, तो मोके पर हम लोग तो नहीं पहुच पाया लेकिन होस्पिटल में या की प्रोसेस को मिलेगा, प्लस लगभग उसका जो पीएप यह है, लगभग अड़ेतीन लग रुपिया उसको मिलेगा, और अच्छा है कंपनी जो भी अपना ज्यादा से ज्यादा होगा, इसको बेनिफिट मिलेगा, यह कहां काम करता था, आमी पॉलिमर्स कंपनी अथाल, कि दूटी लगभग दिन डूटी करके नाइट में जा रहा था, तो लगभग साढ़े साथ, पाउने आठ बजे लगभग के घटना करीता हुआ, कहां गटना हुआ है, नरवली रोड जो अथाल, सीतल, सीतल पार के वगलपाजु में, क्या नाम था, लड़की का नाम था, अर उमर साडी से पाटक बंद होकर पारडी आने के लिए लोगों के पास अभी भी कोई रिकल्प नहीं है, लोगों का आरूप है कि पुर्व में चल रहे है कैनाम रिल्वे क्वाटर के कारण, नीचे स्वार्ट के कारण सड़क को अब्रुद कर दिया गया है, पारडी पासियों को 15-20 किलोमेटर का चकर लगाना पड़ता है, उमर साडी से पारडी आने का आज तक कोई विकल्प नहीं है, अब पारडी सेशन का प्लैटफॉर्म बनने के बाद जहां नहर है, जो लोग पहले उस नहर से होकर आवाजाही करते थे, बाद में उन लोगों ने आर पईया वाहन वा पैदल आने जाने में काफी सुविधा हो सकती है, यदि यह नहर खुल जाती है तो दो पईया वाहन चालकों को पारडी फोर लेन हाईवे तक पहुचने में पांच मिनिट का समय लगेगा जिससे उमर साडी से गुजरने वाले छोटे वानों को स्थाई सम समस्या से निजात मिल सके, इस समस्या से चिंतित होकर सानिय उमर साडी देशाई वार के जागरुप लोगों ने कई बार नहर को खोलने की मांग की है, लेकिन उमर साडी देशाई वार और माशी वार के लोग जिने आज भी 20 किलोमीटर का चकर लगा कर गंगाजी पलसाना जाना पड़ता है, वे इस नहर के आज तक नहीं खोले जाने से नाराज थे, दूसरी ओर जानकार कहे रहे हैं कि पारडी रिल्वे फ्लाई ओवर ब्रिच का काम पूरा होने में मैं मही महक का समय लगेगा, तब उमर साडी के सानिय लोगों के सामने संकट खड़ा हो गया है पेलू नारू उद्वाडा साइट नो प्लेट्फों छे ए खोली ने आपे तो 25 अजानी वस्ती चे बद्दा ने आवा जावर मांटे सारू पड़े छे कि अवल चे बद्दा ने रेल्वे परमीशन नथी है कि अपतो इए रस्ता बनावा माटे फड़े तानी नथी आप एम के मां हमांगे अ रस्तों कि लह पड़े आप इस चोकिलो मेंटर साथ किलो मेंटर नारू पड़े तो आवे सो इक नारू नारू छे असल चालू उतों अपतो हो पड़े अपर आप लोको आवता ता अमने अहलमा जो रस्तों चालू करें तो बद्धाने अनुकूल और पोई फिरावा लागतो नाथी थोड़ी गड़ी मेत कोई पर आप तो थो थो फिरावा नहीं आप पर से नहीं तो अट प्लिप्तों आपने अपनावी जिया पर आ रस्ता करता हूं तो अमने जे कहूं ते रस्ता महा अटली में अट करें तो सोट अका कोई बीजी जातनी तकलिफ परवन नहीं उमर्गाम तालुका पंच्यात में विधायक की मौझूदकी में सर्पंचो की बैठक हुई जिसमें वे इस बात से नाराज थे कि सर्पंचो द्वारा विकास कारियों में देरी की जा रही है या फिर बिना जानकारी के कारे किये जा रहे हैं उमर्गाम तालुका में या प्रस्तुत किया गया कि सर्पंचो को ग्राम पंचायतों में चल रहे विकास कारियों और GM पोर्टल से सामानों की खरीच से दूर रखा जा रहा है सरपंचों की प्रेजंटेशन और आक्रोश के बाद कुछ बिंदूओं पर बदलाव किये गए पांच साल में सांसद ने उमरगाम तालुका का एक भी दोरा या अनुदान नहीं दिया इसका विरोध हुआ विधायक में आरोप लगाते हुए काहा कि आंगनबाडियों में चलने वाली एजंसी को भी काली सुची के बारे में अंधेरे में रखा गया है और मामले को शांत कराने का प्रयास किया गया सरपंचे कोई का अपने या उब्रोप ठाले वेज न थी कि आपना करूँ छे तो काम मंजूर था यह जवाबदारी टेक्निकल एसो नहीं आवे एसो जे काम मंजूर थे लूँचे त्यां स्थर पर एकां बराबर शेक्टे में जोई लए पचि टी एसापे पर चे एस्टीमिन बने अने एस्टीमिन बने पचि सरपंचे ने के तला प्रणतो आजय में सुच्टना आपी छे कि कोईपन कमिटी मां मंजूर था यह जवाबदारी पर एसेट ने एकां रजिस्टर पंजात मां निभावे यह जवाबदारी सुच्टना करी छे पारडी सॉंधल वाड़ा अश्वमेक विध्याले में वार्षिक खेल कारेक्रम का आयोजन किया गया खेलों की शुरुआत स्कूल के प्रबंध निर्देशक हर्षत पतेल, कैंपस डारेक्टर मनुच पतेल और स्कूल प्रिंसिपल जनक पतेल की मौजूदकी में मशाल जलाकर की गई स्कूल के प्रबंध निर्देशक हर्षत पतेल ने बच्चो को जीवन में खेल का महत्व समझाया इस खेल का आयोजन सिक्षक मित्रों ने सफल बनाया बच्चों ने विबिन खेलों में भाग लेकर उत्सा पुर्वक जशन मनाया आजे 16 नियंदर वार्षी कोच्चाव कुजवाई रहो छे आनियंदर दुरण एक थी आटना एलेके प्राइमरी विभागना विद्यार्थियो औने शिक्षक मित्रों में दानमा उत्री गया छे लगबग 350 जिला विद्यार्थियो आव नवी गेम जेवी के मुजीकल चेर, लिम्बू चमची, रेस, पची, खोखो, तबड़ी आवीद प्रकार्णी गेम मा पोटानू योगिदान आपशे अने विद्यार्थियो साबीत पण कर शे के जिवन येंदर रमत नों पणे अनिरू महत्व चे 12 Π श. 2.3 साथे सहरी शूश्टप सकं अत्यांट आवशक चे मिद्यार्थियों ना उत्सा अने शिक्षकों ना उत्सा ने जुने लागे छे कि वास्तों मा खरेकर आ स्पोर्ट्स दे पन एक जीवन में भागी छे हाजे दुराण एक थी आठना बारकों माटे साड़ा द्वरा स्पोर्ट्स देन वाउजन करा मावी छे जेनी अंदर बधाज बारकों ने एक जग्याय उभाराखी अने सावाना मैनेजिंग डारेक्टर भर्शत सर सावाना केंपस डारेक्टर मनोच सर नी हाजरी मां मसाल रत्तावी और आजना आ कारेकरम नो उद्धाड़न करा माल और बारकों पन खुब उच्छाहित छे अने स्पोर्ट्स नो जीवन मां एक अनेरू महत्वा छे एने बारको आजना आ स्पोर्ट्स नी अंदर भाग दर्शावा थी अमने पन लागया छे के बारकों जो उच्छाह छे एमा दरेक अवनवी रमतों छे खोखो चैस कबड़ी आज बड़ी अनिक रमतों नी अंदर बारकों एक खुब उच्छाह पुर्वक भाग ली दो छे समाचार के अंद में आईए एक नजर डालता है आज के मुख्य समाचार पर दमन के जेटी रोड पर एक लगजरी कार की रूफ टॉप पर बैठेक यात्री का स्टंट वीडियो वाइरल हुआ सिसी टीवी कैमरे की पुटेज की आधार पर ट्रैफिक नियम का उलंगन करने वाले की तलाश जारी नाना पॉंडा के ओजर डा में एक व्यक्ति की हत्या के मामले में गाउं के पांच आरोपियों की गिरफतारी आम की ट्यानी कातने को लेकर दो भाईयों की बीच हुए जगड़े में पिता पुत्र और तिन सक्ष ने मिलकर हत्या की पिता ने बेटे से अपने भाई की हत्या करने को कहा युवक्त ने अपने दोस्तों के साथ मिलकर अपने चाचा की पत्थर मार कर हत्या कर दी सिल्वासा नरोली रोड पर ट्रक चालक की टकर से एक यूवक्ती मौत हो गई कमपनी से सिक्योरिटी गाड की ड्यूटी करने के बाद कमरे पर जाते समय दुरगट ना गटी तो ये थी अब तक की खबरिग फिर मिलते हैं और खबरों के साथ देखते रहिए दो अबन्योस नवश्कार